तो हाई गैस कैसे है आप सब मैं यूराज आप सभी का इस नए वीडियो में स्वागत करता हूं जैसे कि आप में सब कुछ लोगों को ये पता होगा कि जल्दी सायमे के अंदर Android 11 का जो पीठा डेस्टिंगे वो स्टार्ट होने वाला है तो आज के वीडियो में मैं आपके लिए लाया हूं Android 11 का एक launcher जिसको आप अपने कोई भी सायमे स्मार्टफोन पर इंस्टोल कर पाएंगे तो यहाँ पर आप देख सकते इस तरह से आपको ये launcher देखने को मिलने वाला है यहाँ पर मेरे पास है Redmi Note 9 Pro जिस पर मैंने इसको इंस्टोल किया हुआ है इसके लिए आपको ना तो phone को root करना है ना तो custom recovery की ज़रूरत पड़ेगी डायरकले बस आपको इसका IP की file है उसको download करना है और इसको install कर देना है वह किसे करना है वह भी मैं आपको यहां से दिखा जाता हूँ तो आपको description में इसका link मिल जाएगा pixel launcher इसका नाम है और आपको बस यहां से करना है इसको install जैसे आप इसको install कर देंगे तो यह install हो जाएगा उसके बाद आपको बस home screen पर जाके इसको default में कर देना है उसके बाद आप इसको customize कर सकते है अगर आपको यह wallpaper अच्छा लगया और इसको download करना चाते है तो इसका भी link आपको मैं description में दे दूँगा तो वहाँ जाकर आप इस wallpaper को भी download कर पाएंगे तो बात करते हैं इस launcher की तो यहाँ पर आपको customization इतना खास नहीं मिलता है बस कुछी option यहाँ पर आपको दिये गए है तो आप इन्हीं को use कर सकते है यहाँ पर customization में आपको theme का भी option मिल जाता है तो अगर आप dark theme या फिर light theme र जाता है अगर आप इसको enable करेंगे तो यह वापस से colorful हो जाएंगा तो इस तरीके से यह work करता है आपको एक दूसरा launcher भी यह similar launcher है इस से तो ओ भी मैं आपको दिखा देता हूं उसके अंदर आपको ज्यादा customization के option देखने को मिल जाता है तो यहाँ से हम home screen पर आएंगे और दूसरा launcher कुछ इस तरीके से आपको देखने को मिलता है similar इसका interface आपको देखने को मिल जाएगा पर इसके अंदर आपको कस्तमाईजर के option जो हो ज्यादा मिल जाते है और आपको यहाँ पर clock का भी support देखने को मिल जाता है तो जैसे ही आप यहाँ पर home screen का setting पर click करेंगे त तो यहाँ पर आप देख सकते हैं customized pixel launcher तो pixel launcher से कुछ customization इसके अंदर आपको ज्यादा मिलने वाला है तो यहाँ पर बात करते हम home screen के तो home screen के अंदर आपको अलग-अलग कई सारे option देखने को मिल जाता है यहाँ पर आपको scrolling effect पे देखने को मिल जाता है जो कि आपको official pixel launcher के अ या फिर दूसरा कोई भी setting करना चाते है तो इसके मेदद से कर सकते हैं उसके बाद यहाँ पर आपको widget का setting दिया हुआ है तो इसको भी आप अगर चाहे तो change कर सकते है यहाँ आप आप देख सकते कि widget inbound option आपको यहां पर मिल जाता है उसके बाद यहाँ पर बात करते shoulders की त फोल्डर का setting करना है तो यहां से आप कर पाएंगे यहां से उसका grid size भी आप set कर सकते हैं तो जितना भी आपको पसंदे उसको आप रख सकते हैं उसके बाद यहां पर आप आप theme को भी change कर सकते हैं यहां पर आपको theme देखने को मिल जाती है यहां पर आपको white width dark text भी मिल जाता है तो अगर आप चाहे तो इसको भी use कर पाएंगे उसके बाद यहां पर आपको ascent color का भी option देखने को मिल जाता है तो इसको भी आप set कर सकते हैं उसके बाद यहां पर बा उसके बाद यहाँ पर बात करते हैं Google Feed की तो Google Feed के लिए आपको इसका जो एक प्लगीन आता है उसको इंस्टोल करना पड़ेगा तभी आप इस पर Google का जो फीड है उसको इनेबल कर पाएंगे उसके बाद यहाँ पर नोडिकर संडोट वगरा कुछ ऐसा सेटिंग आपको मिल जाता है तो अगर आप चाहे तो इसको भी डिस्क्रिप्शन से डाउनलोड कर सकते है यह प्ले स्टोर पर अविलेबल है तो वहाँ पर जा के आप डायरक्ली इसको इसको इंस्टोल कर पाएंगे तो आपको यह नया वीडियो पसंद आया होगा अगर आपको यह वीडियो तो इस वीडियो को लाइक कर दिजिए अगर आपके कोई भी सवाल या फिस सजेसेने तो आप मुझे कमें सेक्षन में बता सकते हैं तो बस आज का वीडियो यही तक था आप मिलते हैं नए वीडियो में